नमस्ते बच्चे, आज हम देखेंगे मानव आदर्श। कल हम क्या देखे थे? भोजन और विज्ञान में सभी एक्सरसाइज एंड क्वेश्चन आंसर को देखे थे। आप अच्छी तरह पढ़े हैं ना? ठीक है। आज हम देखेंगे मानव आदर्श। एक राइटर का नाम क्या है? श्री रामधारी सिंह दिनकर। मानव आदर्श राइटर का नाम श्री रामधारी सिंह दिनकर। कभी परीक्षा मैंने पहले बताया यही, बाद में पोयम जाएंगे, बाद में थर्सडे क्या करना चाहिए इसको सिखाए ही, बाद में उसमें होने वाला सारांश पढ़ सकता है, ठीक है ना। कवि परीक्षित रामधारी सिंह दिनकर का जन्म बिहार प्रांत के मुंगेर जिले में स्थित सिमरिया घाट नामक स्थान में सन 1908 में हुआ। 1908 में ये रामधारी सिंह दिनकर 1908 में किधर? बिहार स्टेट में, ठीक है ना। बिहार प्रांत माने स्टेट, स्टेट बताना ही ये तमिलनाडु है ना, उसी तरह ये वाला बिहार स्टेट में मुंगेर जिले में, मुंगेर नामक डिस्ट्रिक्ट में, सिमरिया घाट नामक स्थान में, सिमरिया घाट नामक प्लेस में पैदा हुए। He was born किधर है? बिहार स्टेट, मुंगेर डिस्ट्रिक्ट, किधर? Simaria named place, name of place क्या है? सिमरिया घाट। किस साल में? 1908 में। याद में रखिए बच्चे। इनके काव्य में भाषा की प्रखरता और तेजस्विनी पाई जाती है। उनकी भाषा लैंग्वेज कैसा है? बहुत प्रखरता, तेजस्वी। उसमें हम क्या शार्प, शार्प माने ये नॉलेज को देख सकता है, उसमें बहुत ज्यादा नॉलेज होने वाले आदमी, ठीक है ना। इतिहास उनका प्रिय विषय है। ये प्रिय विषय क्या है? ये रामधारी सिंह को इतिहास, हिस्ट्री बहुत लाइक है, ही वाज लाइक हिस्ट्री, ठीक है ना।
इनकी कविताओं में राष्ट्रीयता का भाव प्रबल है। राष्ट्रीयता का भाव माने ये पैट्रियाटिक, ठीक है ना, सॉन्ग्स को लिखे थे कविता, ठीक है ना। भाषा पर इनका पूर्ण अधिकार है। लैंग्वेज बहुत फ्रीली सरल सरलता से लिखे है, ठीक है ना, अधिकार। युद्ध की सभ्यता को लेकर जो प्रबंध काव्य लिख गया वह कुरुक्षेत्र नाम से प्रख्यात है। युद्ध की समस्या ये वार प्रॉब्लम्स है ना, उसका प्रबंध काव्य लिखा। ये वार प्रॉब्लम्स को जोड़कर एक काव्य लिखा। ये काव्य क्या है? कुरुक्षेत्र। उसका नाम क्या है? कुरुक्षेत्र। नेम से बहुत फेमस है, प्रसिद्ध है, ठीक है ना। प्रख्यात माने बहुत प्रसिद्ध है, फेमस। क्या है? कुरुक्षेत्र नामक काव्य। आपके अन्य प्रबंध काव्यों में रश्मिरथी और उर्वशी उल्लेखनीय है। और भी लिखे, क्या लिखे? रश्मिरथी नेम्ड एक स्टोरी काव्य, बाद में उर्वशी नामक एक स्टोरी। स्टोरी माने ये छोटा सा है, काव्य बहुत बड़ा है, ठीक है ना। काव्य ये दो काव्य, कितना काव्य लिखे थे? बहुत प्रसिद्ध है। तीन काव्य बहुत प्रसिद्ध है। क्या क्या है? कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी, उर्वशी, ठीक है ना। तीनों काव्य बहुत फेमस है। कुछ समय के लिए ये संसद के सदस्य तथा भागलपुर विश्वविद्यालय के उपकुलपति भी रहे। ये कुछ समय समटाइम्स क्या किए, बहुत थोड़ा समय, ठीक है ना, कुछ समय माने संसद माने पार्लियामेंट का मेंबर। बाद में भागलपुर विश्वविद्यालय, भागलपुर यूनिवर्सिटी है ना, उस यूनिवर्सिटी में उपकुलपति माने वाइस चांसलर के नाम में काम किए पद पर, ठीक है ना, वाइस चांसलर पद पर काम किए। श्री दिनकर Hindi के एक प्रमुख लेखक, कवि के निबंधकार थे। क्या क्या थे? प्रमुख लेखक, फेमस राइटर, बाद में पोएटर, निबंधकार माने कॉम्पोजिशन लिखने वाला आदमी को निबंधकार बता सकता है, ठीक है ना। वे आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस से कवि के रूप में स्थापित है। ये आधुनिक आदि आधुनिक माने ये नवीन युग के श्रेष्ठ वीर रस वीर रस होने वाला कविताओं को कविताओं को लिखे थे। उन्होंने संस्कृत, बंगला, अंग्रेजी और उर्दू का गहन अध्ययन किया था। क्या किया इसको मालूम है? संस्कृत, बंगाला, इंग्लिश, अंग्रेजी माने इंग्लिश, उर्दू, फोर लैंग्वेज अच्छी तरह अध्ययन किए। माने ये क्या करना, पढ़ाई पढ़ते थे, ठीक है ना। चौबीस, ट्वेंटी फोर को Hindi में क्या बताना चाहिए? चौबीस अप्रैल, अप्रैल माने क्या है? अप्रैल उन्नीस सौ नाइनटीन हंड्रेड, ठीक है ना। सेवेंटी फोर को Hindi में क्या बताना है बच्चे? याद में नहीं आए ना? ओके मैं बताई। उन्नीस सौ सेवेंटी फोर चौहत्तर, ठीक है ना, चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर माने नाइनटीन सेवेंटी फोर को इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया, माने he was died 1974 में, ठीक है ना। अभी हम पढ़ेंगे ये पोयम को, ये मेमोरी पोयम है, इसलिए आज हम वो पोयम पढ़ेंगे, ठीक है ना। एक मनुज संचित करता है अर्थ पाप के बल से। एक मनुज संचित करता है अर्थ पाप के बल से, और भोगता उसे दूसरा भाग्यवाद के छल से। एक मनुज संचित करता है अर्थ पाप के बल से, और भोगता उसे दूसरा भाग्यवाद के छल से। जिसने श्रम झल दिया उसे पीछे मत रख जाने दो। जिसने श्रम झल दिया उसे पीछे मत रह जाने दो। विजित प्रकृति से सबसे पहले उसको सुख पाने दो। विजित प्रकृति से सबसे पहले उसको सुख पाने दो। और एक बार देखिए बच्चे, एक मनुष्य संचित करता है अर्थ पाप के बल से, और भोगता उसे दूसरा भाग्यवाद के छल से। जिसने श्रम जल दिया उसे पीछे मत रख जाने दो। विजित प्रकृति से सबसे पहले उसको सुख पाने दो।
नर समाज का भाग्य एक है, नर समाज का भाग्य एक है, बग श्रम बग भुज बल है, बग श्रम बग भुज बल है। जिसके सम्मुख झुकी हुई, जिसके सम्मुख झुकी हुई पृथ्वी विनीत नभ तल है, पृथ्वी विनीत नभ तल है। राजा प्रजा नहीं कुछ होता, राजा प्रजा नहीं कुछ होता, होते मात्र मनुज ही, होते मात्र मनुज ही। भाग्य लेख होता न मनुज को, भाग्य लेख होता न मनुज को, होता कर्मठ बुझ ही, होता कर्मठ बुझ ही। कौन यहाँ राजा किसका है, कौन यहाँ किसका राजा है, कौन यहाँ राजा किसका है, किसकी कौन प्रजा है, कौन यहाँ राजा किसका है, किसकी कौन प्रजा है। नर ने होकर भ्रमित स्वयं ही यह बंधन सिरजा है। नर ने होकर भ्रमित स्वयं ही यह बंधन सिरजा है। बच्चे आप इंटरेस्ट से मेमोरी किए तो बहुत अच्छा है बच्चे। ये वाला मेमोरी पोयम है, जरूर आप इंटरेस्ट से पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। इंटरेस्ट से पढ़िए। मैंने बताया ही उसका मीनिंग थर्सडे आपको क्लास है ना, उस समय मैंने इसका मीनिंग्स बताए ही। आज ओनली मेमोरी कीजिए, ठीक है ना। मेमोरी पोएम इसलिए मेमोरी कीजिए। इसलिए इसका मतलब बाद में इसमें होने वाला सारांश हम थर्सडे देखेंगे बच्चे। बच्चे एक बार पढ़कर दिखाई है, आप जरूर पढ़ना चाहिए, मेमोरी कीजिए बच्चे। एक मनुज संचित करता है अर्थ पाप के बल से, और भोगता उसे दूसरा भाग्यवाद के चल से। जिसने श्रम जल दिया उसे पीछे मत रह जाने दो, विजित प्रकृति से सबसे पहले उसको सुख पाने दो। नर समाज का भाग्य एक है, वह श्रम वह भुज बल है, जिसके सम्मुख झुकी हुई पृथ्वी विनीत नभ तल है। राजा प्रजा नहीं कुछ होता, होते मात्र मनुज ही, भाग्य लेख होता न मनुज को, होता कर्मठ बुझ ही। कौन यहाँ राजा किसका है, किसकी कौन प्रजा है, नर ने होकर भ्रमित स्वयं ही यह बंधन सिरजा है। ठीक है ना बच्चे, आप अच्छी तरह मेमोरी कीजिए, मेमोरी पोयम है, ठीक है ना।